नमस्कार आप सभी को। उत्तराखंड के अंदर अपर निजी सचिव की वैकेंसीज आई है। इस वीडियो के अंदर इन्हीं वैकेंसीज को लेकर डिस्कस करेंगे फुल डिटेल में, ओके? तो सारी चीजों के बारे में यहां पर डिस्कस करने वाले हैं, क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, कितनी वैकेंसीज है, है ना, एग्जाम वगैरह से रिलेटेड, या सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है आज के टाइम पर वो है ऑनलाइन shorthand आप कैसे सीख सकते हो, कहां पर ये चीजें आपको मिलेगी। तो shorthand के बारे में आपको डिटेल्स में बताऊंगा। इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें अगर आप इस वैकेंसी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं। बहुत बड़ी वैकेंसी है, आप ग्रेज मतलब सबसे आसान तरीके से इतनी ग्रेड पे वाली वैकेंसी अगर कोई ले सकते हैं आप, तो वो अपर निजी सचिव की है, एपीएस की वैकेंसीज है, चाहे यूपी की बात करें चाहे उत्तराखंड की, है ना, स्टेट लेवल पे होती है। तो इसमें आपको shorthand आनी चाहिए, या अगर नहीं आती तो वो आपको सीखनी पड़ेगी। shorthand से रिलेटेड पूरी जानकारी आगे आपको दूंगा, कहां से कैसे आप सीख सकते हो। क्लियर? तो बहुत अच्छी वैकेंसी है, छियालीस सौ ग्रेड पे की वैकेंसी होती है, बहुत बड़े लेवल की ये वैकेंसी होती है, है ना। मतलब छियालीस सौ ग्रेड पे की सबसे आसान तरीके से अगर कोई वैकेंसी आ, मतलब कोई जॉब आप ले सकते हैं तो वो है एपीएस की जॉब। ये चीज आपको ध्यान रखना है ना। ज्यादा क्वालिफिकेशन भी इसमें नहीं मांगी जाती, केवल आपको ग्रेजुएशन आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। चलिए अब बात करते हैं एक एक करके। सबसे पहले मैं आपको जानकारी दे देता हूं एपीएस के लिए shorthand आप कहां से सीखोगे। देखो हमारा जो ये प्लेटफॉर्म है Sparkle Education का, ये स्टेनो से रिलेटेड है। तो एपीएस में आपको shorthand मतलब बहुत जरूरी है, है ना। shorthand वगैरह अगर आपको shorthand आती है या नहीं भी आती, मतलब इसमें बहुत कम कंपटीशन होता है, क्योंकि उत्तराखंड में बहुत ज्यादा बच्चे shorthand नहीं सीखते हैं, है ना, और मैक्सिमम तो अभी ही स्टार्ट करेंगे। लेकिन आप अगर आप अभी से स्टार्ट करोगे तो आपको ऐसी जगह ज्वाइन करना है जहां पर आपको एक्सपीरियंस वाला टीचर हो, है ना, जो अच्छे से आपको पढ़ा सकता हो, है ना। तो इसमें क्या है, shorthand पे ज्यादा आपको फोकस करना है, जो स्किल टेस्ट है उस पे ज्यादा आपको समय देना है अभी, क्योंकि इसका जो प्रीलिम्स होगा वो स्किल टेस्ट पर बेस है। तो इसमें क्या है, देखो UK APS का स्पेशल shorthand का बैच आपको कहां पर मिलेगा, है ना, ऑनलाइन, ताकि आप घर बैठे shorthand को कर सकते हो, है ना। बहुत भाई उत्तराखंड में मतलब हर जगह हर सिटी में shorthand का टीचर आपको नहीं मिलेगा। तो अगर आप shorthand सीखना चाहते हो ऑनलाइन, तो ये जो एप्लीकेशन है हमारा Sparkle Education with गौरव, इसको आप डाउनलोड करके रख लीजिए। दो से तीन दिन के बाद एक अलग से बैच अनाउंसमेंट वाली वीडियो आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन है, इस पर हमारे बैचेस चलते रहते हैं स्टेनो से रिलेटेड।
इसका एक स्पेशल बैच हम बनाएंगे एपीएस का, और जो टीचर है हमारे पास वो काफी एक्सपीरियंस्ड टीचर है, लगभग 9 से 10 साल का उनको एक्सपीरियंस है। तो बाकी डेमो सेमो तो आपको मिली जाएगी। ये कॉन्टैक्ट नंबर है हमारा, इसको आपको सेव करके रख लेना है, ठीक है। तो shorthand से रिलेटेड 2 से 3 दिन में आपको अपडेट मिल जाएगी। अब कर लेते हैं एक एक चीज के बारे में डिस्कस, है ना। देखो जुलाई 18 से, यानी 18 जुलाई से ये फॉर्म आपके फिलअप होना स्टार्ट हो जाएंगे या हो चुके हैं मतलब, और 7 अगस्त तक आप इन फॉर्म्स को भर सकते हैं, यानी आपको 15 दिन का समय लगभग यहां पर मिल रहा है, ठीक है। तो ये आप कर सकते हो। उसके बाद देखो 12 अगस्त 2024 से 21 अगस्त 2024 में आप इसके बीच में मतलब यहां पर संशोधन कर सकते हो, आपको संशोधन करने का यहां पर समय दिया जाएगा। तो इस पेज पर केवल इतनी जानकारी है आपके लिए। 18 तारीख से 7 अगस्त तक आपके ये फॉर्म भरे जाएंगे और कोई मिस्टेक होती है फॉर्म में तो आप 12 अगस्त से लेकर के सात सॉरी 21 अगस्त के बीच में उसको करेक्शन कर सकते हो। तो ये थी बेसिक जानकारी, है ना, डेट को लेकर के। उसके बाद आते हैं, उसके बाद आते हैं आपके पोस्ट को लेकर के, है ना। पोस्ट को लेकर देखो 99 पोस्ट है, 99 पोस्ट उत्तराखंड के हिसाब से, है ना, 99 यहां पर टोटल पोस्ट है और एपीएस के हिसाब से ये पोस्ट काफी है। और उत्तराखंड की अगर बात करें तो बहुत पोस्ट है और कई साल के बाद ये वैकेंसीज आ रही हैं, तो आप अच्छे से तैयारी करके ये एग्जाम निकाल सकते हो, ठीक है। 99 पोस्ट है, कैटेगरी वाइज आप यहां पर देख सकते हैं या ये नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करके देख सकते हैं किस कैटेगरी से कितनी वैकेंसीज आई है। अगला पॉइंट है हमारा, अगला पॉइंट है क्वालिफिकेशन को लेके। अगला पॉइंट है हमारा क्वालिफिकेशन को लेके। देखो यहां पर क्वालिफिकेशन, सबसे पहले ग्रेड पे की बात करें, 4600 ग्रेड पे की वैकेंसी है, मतलब सैलरी की तो आपको कोई चिंता करनी ही नहीं है, बहुत ज्यादा सैलरी है। बेसिक आपका देखो सैतालीस हजार छह सौ से तो बेसिक स्टार्ट है, बेसिक चालीस हजार सॉरी सैतालीस हजार छह सौ से आपका बेसिक स्टार्ट है। अब इस पे अलाउंसेस लगा के देख लो, आपकी सैलरी लगभग 80 के आसपास जाएगी, है ना, 75 से 80 के आसपास। तो सैलरी की तो आपको बिल्कुल चिंता नहीं करनी है। ये एपीएस की पोस्ट है, बहुत बड़े लेवल की पोस्ट है ना। उसके बाद देखो शैक्षिक योग्यता की बात करें, क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपको ग्रेजुएशन यानी स्नातक आपने पास किया होना चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट से किया हो। उसके बाद देखो यहां पर है shorthand आपको आनी चाहिए, 80 वर्ड पर मिनट, 80 यानी 80 की स्पीड में आपको shorthand आनी चाहिए। जिसको ठीक है, 80 वर्ड पर मिनट की आपको shorthand स्पीड होनी चाहिए। और यहाँ पर जो अंग्रेजी की जो shorthand है, इंग्लिश की जो shorthand है वो ऑप्शनल रहेगी, है ना, आप उसको दे भी सकते हो, उसको नहीं भी दे सकते, ठीक है। यहाँ पर स्पष्टीकरण दिया हुआ है इंग्लिश की shorthand के बारे में। तो 80 वर्ड पर मिनट बहुत ज्यादा स्पीड नहीं है, आप चार महीने में भी इसको अचीव कर सकते हो अगर आप अच्छे से तैयारी करो तो, ठीक है, चार महीने में अचीव कर सकते हो अगर मेहनत करके आप तैयारी करो, क्योंकि ये जो स्किल टेस्ट होगा आपका वो आ, उसके लिए ज्यादा समय नहीं है, ठीक है। तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी और ज्यादा समय देना पड़ेगा, आप इसको अचीव कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपने ठान लिया तो आप कर लोगे। ओके, उसके बाद देखो यहां पर आ, बाकी चीजें आपकी दे ही रखी है। आयु सीमा यहां पर 21 वर्ष मिनिमम है और 42 वर्ष यहां पर मैक्सिमम है, तो आयु सीमा भी काफी है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बाकी और डिटेल्स में आप, अगर आप पढ़ना चाहो तो इस नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हो। उसके बाद मैं यहां पर बात करूंगा, हाँ, आवेदन शुल्क से रिलेटेड। ओके, तो यहां पर देख सकते हैं कितनी फीस आपको पे करनी है, है ना। यूआर के लिए दो सौ रुपए है और ओबीसी के लिए दो सौ रुपए है। उसके बाद एससी वालों के लिए और एसटी वालों के लिए अस्सी रुपए है। बाकी ईडब्ल्यूएस वालों के लिए भी दो सौ रुपए यहां पर फीस रखी गई है। ये आपका फीस का है। उसके बाद हमारा पॉइंट है, हाँ, इसमें वन बाई फोर की आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी। ये चीज है आपकी वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग यहां पर होगी, कहीं लिखा होगा, ठीक है। देखो यहां पर है गलत उत्तरों के लिए दंड, तो वन बाई फोर का है, है ना, एक चौथाई, देखो यहां पर देख सकते हो एक चौथाई, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई। अब बात करते हैं सिलेबस की। सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे महत्वपूर्ण चीज, सबसे महत्वपूर्ण चीज है आपका सिलेबस। क्या सिलेबस रहेगा, है ना, पूरी डिटेल्स में आपको यहां पर दिया गया है सिलेबस क्या रहेगा। देखो आपके दो चरण रहेंगे, प्रथम चरण और द्वितीय चरण। तो दो चरण में आपकी परीक्षा होनी है। प्रथम चरण में क्या है, एक बेसिकली स्किल टेस्ट से रिलेटेड आपका है, जैसे यहां पर हिंदी की टाइपिंग होगी, अंग्रेजी की टाइपिंग है, ठीक है। उसके बाद कंप्यूटर का ज्ञान आपको होना चाहिए, तो उसका पेपर है। और यहां पर है आपका shorthand. देखो shorthand बहुत जरूरी है, 135 नंबर की है, पांच मिनट की डिक्टेशन आपको बोली जाएगी, जिसमें आपका 35 मिनट का समय दिया जाएगा उसको टाइप करने के लिए। तो समय भी सफिशिएंट है, कोई दिक्कत नहीं है। एसएससी से ज्यादा ही है, है ना, जो एसएससी देती है उससे ज्यादा है। बाकी मार्क्स वगैरह आप देख सकते हो कितने कितने नंबर का। दूसरी चीज है कंप्यूटर में, देखो 100 मार्क्स का कंप्यूटर है, तो इसमें भी बेसिक नॉलेज है, टॉपिक्स वगैरह आगे दिए गए हैं, अभी हम बात करेंगे। उसके बाद देखो इसको पास करने के बाद आपका सेकंड पेपर है, सेकंड पेपर में क्या है, इसमें ऑप्शनल आपके क्वेश्चन रहेंगे और ऑफलाइन एग्जाम होगा। सामान्य ज्ञान के इसमें रहेंगे हंड्रेड मार्क्स के, है ना, हंड्रेड क्वेश्चन लगभग रहेंगे। और उसके बाद आपका एसे राइटिंग होगा, यानी आपका ये होगा, आपका निबंध वगैरह लिखने को आएगा, डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा। तो सेकंड चरण में आपके दो एग्जाम है, फर्स्ट में आपके ये सारे के सारे आपसे आप, आपको करने होंगे। क्लियर? देखो अंग्रेजी वाली shorthand में और हिंदी वाली में आपको अंग्रेजी की जो shorthand वो ऑप्शनल है, ठीक है, ऑप्शनल है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। कभी आप ये सोचो कि आपको दोनों shorthand करनी है, एक करनी है, ओके। चलिए उसके बाद देखो shorthand के बारे में यहां पर सॉरी आपको बताया गया है यहां पर टाइपिंग के बारे में, तो ये टाइपिंग की डिटेल्स है। इसमें की डिप्रेशन जो है काउंट किए जाएंगे, तो इस तरीके से लगभग आपकी शॉर्ट टाइपिंग स्पीड आएगी। उसके बाद ओके कंप्यूटर, देखो कंप्यूटर में क्या सिलेबस है ये आपको यहां पर बताया गया है। बेसिक नॉलेज होनी चाहिए आपको कंप्यूटर के, जैसे प्रिंटर के बारे में, स्कैनर, माइक्रोफोन, स्पीकर, है ना, वर्किंग, इनके बारे में आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। क्लियर? उसके बाद दूसरा पॉइंट है आपका बेसिक नॉलेज होनी चाहिए आपको बेसिक लैंग्वेज की, है ना, यूनिकोड जो लैंग्वेज होती है कंप्यूटर में, और जैसे माइक्रोसॉफ्ट या माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के बारे में आपको पता होना चाहिए। तीसरा पॉइंट है देखो यहां पर आ, <clears throat> जैसे हाइपरलिंक, अटैचमेंट, इन सब चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए। और जैसे वेबसाइट है, सर्च इंजन है, जैसे गूगल हो गया, है ना, इनके बारे में, या विकिपीडिया, ठीक है, या गवर्नमेंट की जो साइट होती है, इनके बारे में आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। उसके बाद ईमेल से रिलेटेड आपको थोड़ा बहुत जानकारी होनी चाहिए। और सबके मार्क्स दिए गए हैं, देखो पूरा सिलेबस बहुत अच्छे से दिया है और इस तरह से आप बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हो, है ना। पूरा सिलेबस एक एक पॉइंट करके बता दिया कि भैया ये ये टॉपिक पूछे जाएंगे। उसके बाद आपको पावर पॉइंट, पीडीएफ वगैरह की जानकारी होनी चाहिए। कौन सा टॉपिक कितने मार्क्स का है, सारा का सारा यहां पर बताया गया है। उसके बाद देखो shorthand की बात करें, shorthand में तो मैंने अभी बता ही दिया, पांच मिनट की डिक्टेशन होगी, थर्टी फाइव मिनट उसको टाइप करने के लिए दिया जाएगा। उसके बाद देखो आगे, हाँ अब सामान्य सेकंड चरण में जो पेपर होगा वो है सामान्य अध्ययन, है ना, एक पेपर उसमें सामान्य ज्ञान का रहेगा, जीके का रहेगा, जिसमें लगभग 40 क्वेश्चन तो आपके, कम से कम 40 क्वेश्चन और मैक्सिमम आपके कितने भी हो सकते हैं, तो कम से कम 40 क्वेश्चन तो उत्तराखंड जीएस से आएंगे। भाई एक एक टॉपिक करके यहां पर दिया हुआ है, जैसे आपका हो गया राष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय एवं उत्तराखंड की महत्वपूर्ण घटनाएं हो गई, ठीक है, साइंस से क्वेश्चन हो गए आपके दस क्वेश्चन, इतिहास से आपके पाँच क्वेश्चन, भूगोल से आपके दस क्वेश्चन, संविधान यानी पॉलिटी से दस क्वेश्चन, उत्तराखंड भूगोल से आपके उत्तराखंड के भौगोलिक स्ट्रक्चर से आपके दस क्वेश्चन, उत्तराखंड से जनगणना, आर्थिक सर्वेक्षण, बजट वगैरह से दस क्वेश्चन, है ना। उत्तराखंड से रिलेटेड मतलब चालीस क्वेश्चन है। उसके बाद भारत सरकार एवं राज्य सरकार से रिलेटेड महत्वपूर्ण योजनाएँ वगैरह, है ना, या इसमें सामान्य बुद्धि परीक्षण, है ना, इसमें क्या है आपका रीजनिंग टाइप के क्वेश्चन भी आपको इंक्लूड यहाँ पर किए गए हैं जो आपके मनोविज्ञान से रिलेटेड हैं। ठीक है, तो ये आपके रहेंगे भाई लगभग। देखो यहाँ पे मेंशन भी किया है कि कम से कम 40 क्वेश्चन उत्तराखंड जीके से पूछे जाएँगे, 40 मार्क्स के। उसके बाद देखो निबंध में क्या है, ये तो बहुत आसान कर दिया आपका भाई, हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स का रहेगा, बहुत आसान कर दिया, सारे टॉपिक्स तो आपको बताए हुए हैं। देखो अपठित गद्यांश क्या होता है, अपठित गद्यांश मतलब उसको पढ़ना होता है और उसमें प्रश्न दिए होते हैं, उस पैसेज के अकॉर्डिंग आपको प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं, बहुत आसान है। और इसमें क्या है, आपको ट्रांसलेट भी करना होगा, अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद भी आपको करना है, तो ये भी भाई कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है, आप कर लोगे। अगर थोड़ी बहुत इंग्लिश आती है तो आप इसको कर लोगे ट्रांसलेट। ठीक है, बीस क्वेश्चन का है। उसके बाद आपका देखो संक्षेपण, यानी एक पूरा पैसेज आपको दिया जाएगा और उसको शॉर्ट में करके आपको लिखना होता है, तो ये भी आपका देखो दस मार्क्स का है, आसान है, इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है। उसके बाद पत्र वगैरह लिखने का, आपको पत्र लिखने में कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत आसानी से आप सीख सकते हो। मैंने एक डिस्क्रिप्टिव बैच पढ़ाया हुआ भी है, तो अगर <clears throat> इस तरह के बैचेस अगर हम लाएँगे इन फ्यूचर तो वो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। फिलहाल दो से तीन दिन के बाद आपको shorthand का बैच मिलेगा। ओके, उसके बाद बैठक सूचना, प्रेस नोट वगैरह है ना, ये चीज है, इसके बारे में देखना पड़ेगा। और देखो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन जो इंग्लिश में आते हैं, यानी अनेक शब्दों के एक शब्द, वाक्य का शुद्धिकरण, फ्री के मार्क्स है ये। उसके बाद पर्यायवाची, तो ये तो आप आसानी से कर सकते हो, फ्री के मार्क्स है भाई, ये भी कर सकते हो। संक्षेपण छोटा करके लिखना है ना, प्रिसाइज जिसको बोलते हैं। उसके बाद तो <clears throat> इसमें कोई ऐसा टफ टॉपिक नहीं है कि जो जिसके लिए आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। हिंदी में निबंध, देखो निबंध में भी आपके टॉपिक बताए हुए हैं, मतलब निबंध के आपको टॉपिक बता दिए हैं, इससे ज्यादा आप क्या लोगे बताओ। आपदा प्रबंधन, उत्तराखंड में जो आपदाएँ आती है बाढ़ से रिलेटेड है ना, तो काफी ज्यादा परेशानियाँ होती है बरसात के मौसम में, उससे रिलेटेड यहां पर हो गया। बेरोजगारी से रिलेटेड है ना, रोजगार से रिलेटेड, या फिर भ्रष्टाचार, डिजिटल इंडिया, भारतीय संविधान, भाई सीधे सीधे टॉपिक आपको बताए हुए हैं, पच्चीस नंबर के हैं, बहुत आसानी से आप कर लोगे।
तो ये आठ टॉपिक है और बहुत आसान टॉपिक है, कोई बड़ी बात नहीं है, आप इसको आसानी से कर सकते हो। देखो इसमें न्यूनतम पासिंग मार्क्स भी आपको लाने हैं 35, ठीक है, 35%। तो ये सारी चीजें, मतलब बहुत बड़ा सिलेबस नहीं है, बहुत ज्यादा टफ सिलेबस नहीं है। सबसे जरूरी है shorthand. Shorthand में बहुत बच्चे बाहर होंगे, तो अगर आप अच्छे से तैयारी करोगे अच्छी जगह से तो आपको बेस आ, <clears throat> मतलब आपको अच्छे से रिजल्ट भी मिलेगा। तो ये इंफॉर्मेशन थी, बाकी कोई इंफॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। और shorthand के बैच के बारे में आप आ, <clears throat> मतलब वेट कर रहे हो या नहीं, इसके बारे में भी आप मुझे बताएंगे, ठीक है। ये बैच है हमारा स्टार्ट होने वाला है और इसके साथ साथ एसएससी स्टेनो का भी हमारा बैच स्टार्ट होने वाला है। तो shorthand के भी हमारे अब बैचेस यहां पर चलने वाले हैं, ठीक है। बाकी कोई डाउट रहेगा आप इस नंबर पे मुझे कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you.